हेलो फ्रेंड्स, आई होप आप लोग सब ठीक ठाक होंगे। आज के इस वीडियो में मैं आप लोगों को एक ऐसे सीड्स के बारे में इंट्रोड्यूस कराने वाली हूँ जो कि सौंदर्य और ताकत का खजाना है। ये सीड्स मेरे घर में अवेलेबल होते हुए भी मैं इसके बारे में बिल्कुल नहीं जानती थी। जब इसके बारे में पूरी तरह से स्टडी किया तब समझ में आया कि ये छोटी सी जो सीड्स है वो एक तरह का मिरेकल का काम करती है। जी हाँ फ्रेंड्स, जिस सीड्स की मैं बात कर रही हूँ उसे हम Halim Seeds कहते हैं। इसे इंग्लिश में Garden Cress seeds के नाम से भी जानते हैं और आलिव seeds भी कहा जाता है। सो गाइस, इसके न्यूट्रिशन वैल्यू, हेल्थ बेनिफिट, इसे लेने का सही तरीका और इसे कौन नहीं ले सकता है, इसके क्या निगेटिव पॉइंट्स हैं, क्योंकि हर किसी के दो पहलू होते हैं। तो इसी तरह से इसके जितने ज़्यादा बेनिफिट हैं इसके कुछ नुकसान भी हैं, तो वो मैं वीडियो के आखिरी और एंड में बताऊंगी। तो वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा ताकि इसकी पूरी इन्फॉर्मेशन आपको अच्छे से मिल सके। तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं बता दूं, मैं हूं ज्योति और अपने यूट्यूब चैनल में आप सभी का स्वागत करती हूं, जहां हम बात करते हैं beauty, health, wellness and much more things. आप मुझे INSTAGRAM, TWITTER और FACEBOOK पे भी फॉलो कर सकते हैं, जिसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया है। सो गाइज, यहाँ पे मैं बात करने वाली हूँ Halim Seeds की, जो कि कुछ इस तरह का दिखता है। देख सकते हैं जैसे फ्लैक्स सीड्स का शेप होता है सेम उसी तरह ही होता है, बस वो साइज़ में थोड़ा सा और छोटा होता है। कुछ लोग इसे मस्टर्ड सीड्स से भी कंपेयर करते हैं, लेकिन टोटली डिफरेंट है वो। अगर हम इसमें न्यूट्रिएंट की बात करें तो एक टेबल अगर स्पून हम ये Halim Seeds को लेते हैं तो इसमें जो कैलोरी होती है वो 55 होती है। कार्ब्स 4 ग्राम होते हैं, प्रोटीन 3 ग्राम होता है, फैट अगर देखा जाए तो 2.9 ग्राम या फिर 3 ग्राम के आसपास होता है। फाइबर की अगर बात की जाए तो 0.9 के आसपास होता है। वहीं इसमें calcium, vitamin A, C, E, folic acid, iron और ओमेगा 3, 6, 9 जो कि बहुत ही कम फूड में देखने को मिलता है। इसी कारण से इसे मिरेकल सुपर फूड भी कहा जाता है, जो कि आपके स्किन और बालों के लिए काफ़ी अच्छा होता है। हेल्थ रिगार्डिंग अगर मैं इसमें बेनिफिट की बात करूं तो सबसे पहले अगर आता है तो hormonal balance में सबसे इम्पोर्टेंट रोल प्ले करता है। डाइजेस्टिव आपके सिस्टम को सही करता है। आपके डर्मोलॉजिकल ट्रीटमेंट लाइक स्किन से रिगार्डिंग जो भी इश्यूज़ होती हैं लाइक पिगमेंटेशन, रिंकल्स या फिर फाइन लाइंस और पिंपल्स, जो भी स्किन से रिलेटेड प्रॉब्लम होती है उसके लिए भी बहुत अच्छा होता है। इवन हेयर लॉस, देखा होगा कि आफ्टर प्रेगनेंसी बहुत हेयर लॉस होते हैं, तो उस ड्यूरिंग में अगर इस सीड्स का सेवन किया जाए तो आपके हेयर लॉस जो होते हैं वो भी कम हो जाते हैं।
और most of the after pregnancy ये बेली फैट को लूज़ करने में काफ़ी मदद करता है। जिनका पेट कभी भी अंदर नहीं जाता है और खाना खाएं या ना खाएं फिर भी वो हेल्थ वाइज इतने मोटे दिखते रहते हैं, तो उसमें भी आपकी ये काफ़ी मदद करता है बॉडी को फिट रखने में। साथ ही साथ आपके मेटाबॉलिज्म और immunity को इम्प्रूव करता है, मेमोरी को बूस्ट करता है और एनीमिया को दूर करता है। और तो और अगर मैं बात करूं तो ये एंटी कैंसर की प्रॉपर्टी होती है जो आपको उससे लड़ने की क्षमता को बढ़ाता है। इतने हेल्थ बेनिफिट देखकर आप समझ गए होंगे कि इसे क्यों सुपर फूड कहा जाता है और क्यों इसे ताकत का खजाना कहा जाता है। वहीं इसे अगर कंज्यूम करने का तरीका बताऊं तो सही तरीका ये होता है कि आप इसे जब बिगिनर हैं तो स्टार्ट कर रहे हैं तो हाफ टी स्पून से स्टार्ट करें, क्योंकि जो इसकी तासीर होती है वो काफ़ी गर्म प्रवृत्ति की होती है और ये आपके बॉडी में हीटिंग प्रॉपर्टी जनरेट करता है। तो इसलिए कहा जाता है कि हमेशा इसकी जो क्वांटिटी होती है हाफ टी स्पून से स्टार्ट करके आप धीरे-धीरे बढ़ा सकते हैं। अगर आप इसे ब्यूटी के एनहेंस से खा रहे हैं और hormonal balance के हिसाब से खा रहे हैं तो इसका आप लड्डू बना के खा सकते हैं, जो कि कुछ इस तरह से बनता है। अगर वहीं आपको weight loss करना है तो इसे एक ग्लास पानी में एक चम्मच डाल के और नींबू का रस निचोड़ के सुबह सुबह खाली पेट खाने से आपका weight loss इतनी फास्ट होगा कि आप एज्यूम ही नहीं कर सकते हैं कि आप इतनी जल्दी अपना weight loss कर पाए हैं। और भी कई तरीके से आप इसे अपने डाइट में इन्वॉल्व कर सकते हैं। लाइक आप इसे खीर में स्प्रिंकलर करके खा सकते हैं, सैलड में आप इसे खा सकते हैं, कोई ब्रेकफास्ट की रेसिपी में आप इसे इंक्लूड कर सकते हैं। चाहें तो आप इसे पाउडर बना के और फॉर्म में भी ले सकते हैं। किसी भी तरह से आप इसका सेवन कर सकते हैं। बस बात ध्यान में ये रखने वाली है कि आप इसे कभी भी एक टेबल स्पून से ज़्यादा ना खाएं। और जिन लोग को कफ रिगार्डिंग प्रॉब्लम ज़्यादा बनी रहती है, लाइक सर्दी, और जिनकी तासीर थोड़ी ठंडी टाइप की रहती है बॉडी, तो उनके लिए ये तो मानिए कि सबसे अच्छा फूड है। मोस्ट ऑफ द जो डाइट में इन्वॉल्व किया जाता है वो इसे लड्डू के फॉर्म में लिया जाता है और ये pregnant लेडी को डिलीवरी के बाद दिया जाता है ताकि उसका hormonal balance रहे और किसी भी तरह की बॉडी में कोई कमी ना रहे और इवन वो जो भी प्रॉब्लम फेस कर रही है उससे उसको रिकवर जल्दी मिले और उसकी बॉडी भी स्ट्रांग बनी रहे। बाकी ये आप पे डिपेंड करता है कि आप इसे किस तरीके से लेना पसंद करते हैं। यहाँ तो इसके इतने सारे प्लस पॉइंट हो गए कि हमें नेगेटिव पॉइंट मिल ही नहीं रहे हैं फ्रेंड्स, लेकिन फिर भी सिक्के के दो पहलू होते हैं, तो यहाँ पे भी इसका एक नेगेटिव पॉइंट ये है कि जिन लोगों को थायराइड की प्रॉब्लम है उन लोगों को इस फूड को अवॉइड करना है।
और ड्यूरिंग प्रेगनेंसी इसे नहीं लेना चाहिए क्योंकि इससे मिसकैरेज होने के चांसेस बहुत ज़्यादा होते हैं। सो गाइज, अगर आफ्टर प्रेगनेंसी देखा जाए तो इसके लिए मेरे पास वर्ड नहीं है कि ये कितना अच्छा रोल प्ले करता है। सो गाइज, आज का ये वीडियो आप लोग को Halim seeds से इंट्रोड्यूस कराना था और ये सीड्स अपने डाइट में ज़रूर इन्वॉल्व करें, ये बहुत ही अच्छा है। ये केवल फीमेल के लिए नहीं, ये मेन के लिए भी बहुत अच्छा माना जाता है। एक बार इसे अपने डाइट में इन्वॉल्व करके देखिए और इसका रिज़ल्ट मेरे साथ ज़रूर शेयर करिए, क्योंकि ये मेरा खुद का एक्सपीरियंस है जो मैं आप लोग के साथ शेयर कर रही हूँ। अगर ये इन्फॉर्मेशन आपको हेल्पफुल लगी हो तो इसे लाइक और शेयर ज़रूर करिएगा और हो सके तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। तो फिर मिलते हैं नेक्स्ट इन्फॉर्मेटिव वीडियो के साथ। अभी के लिए बाय बाय, साइनिंग ऑफ।